फ्रेंड्स, क्या आपका बच्चा रात में सोता नहीं है? अगर नहीं सो रहा है तो उसके पीछे वजह क्या है? फ्रेंड्स, बहुत सारी वजह हो सकती है जिससे हमारा बच्चा रात में नहीं सो सोता है और एक अच्छी नींद नहीं ले पाता है, जिसकी वजह से बच्चा कहीं ना कहीं हमारा चिड़चिड़ा रहता है, दिन में भी बहुत ज़्यादा वो रोता है और उसकी वजह से हम पेरेंट्स भी बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े रहते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, हम भी रात में बच्चे की वजह से बच्चा हमारा जगता है तो हम कैसे सो सकते हैं, हमें भी उसकी वजह से जगना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, इसके पीछे कुछ वजह हो सकती है, अगर हम वो वजह ही जान लें तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, उसको दूर कर सकते हैं ना। ये जो कारण जिस वजह से, जिस कारण से हमारा बच्चा रात में पूरी नींद लेके, अच्छी नींद लेके नहीं सो पाता है, तो फ्रेंड्स ये कारण अगर हम जान लें, उसका सोल्यूशन अपने आप ही निकल जाएगा, फिर तो हमारा बच्चा भरपूर अच्छी नींद लेके सोएगा। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो पे बने रहिए, आज हम लोग इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, रात में जब हमारा बच्चा सोता है तो सोते समय सबसे पहले हमें ये ध्यान देना चाहिए कि बच्चे को जो हमने डायपर पहनाया है, क्या वो डायपर दो तीन घंटे पहले पहनाया है या अभी जस्ट पहनाया है, ये सबसे पहले ध्यान देने वाली बात है। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि अगर हमारे बच्चे का डायपर जो है वो गीला रहता है तो उस वजह से हमारा बच्चा ठीक से नहीं सो पाता है। गीला होने की वजह से वो कंफर्ट नहीं फील करता है, उसको कहीं ना कहीं नमी नमी लगती है, तो हमारा बच्चा जो है अच्छे से नहीं सो पाता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप उस डायपर को देखें कि अभी डायपर जस्ट बदल के फिर आप बच्चे को सुलाएं। नेक्स्ट क्या है फ्रेंड्स, रात में अगर हम अपने बच्चे को, हमारा बच्चा छोटा है तो उसको भरपूर जितनी मात्रा में वो दूध लेना चाहे उसको दूध पिलाएं। जब वो खुद से दूध पीना छोड़ दे तभी आप माने कि बच्चे का पेट भर गया है, या फिर थोड़ा सा बड़ा बच्चा है आप उसको ऊपरी आहार कुछ दे रहे हैं, अर्ध ठोसा आहार दे रहे हैं, मतलब कि बच्चा हमारा दूध के साथ साथ कुछ ऊपर का भी खा पी रहा है। तो फ्रेंड्स, रात के समय आप कोशिश करें कि बच्चे को अर्ध ठोसा आहार ज़रूर दें, जैसे कि आप बच्चे को दूध रोटी या दाल रोटी कुछ ऐसा मतलब खिलाएं जिससे बच्चे का पेट रात भर भरा रहे और बच्चा हमारा भूख के मारे चिड़चिड़ा के बार बार उठे ना, क्योंकि जब हमारे बच्चे को भूख लगती है तो वो बार बार चिड़चिड़ा के उठ जाता है। तो फ्रेंड्स, इस वजह से भी बच्चे जो होते हैं वो अच्छी नींद नहीं ले पाते हैं, कहीं ना कहीं वो भूख के मारे दिक्कत होती है उन्हें। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्या है कि जो हम अपने बच्चे को डायपर पहनाते हैं वो डायपर अगर हमारे बच्चे का टाइट रहता है, इनफैक्ट डायपर के साथ साथ जो हमारे बच्चे का पैंट है वो भी अगर टाइट रहेगा तो हमारा बच्चा अच्छे से नहीं सो पाएगा। क्योंकि पैंट की जो लास्टिक होती है फ्रेंड्स ना, कभी-कभी आप देखते होंगे कि उसका दाग पड़ जाता है बच्चे की कमर पे, तो लास्टिक टाइट रहेगी तो कहीं ना कहीं बच्चे को दर्द होगा, या डायपर का लास्टिक जो है वो टाइट रहेगा तो बच्चे को दर्द होगा, जिसकी वजह से बच्चा हमारा कंफर्ट नहीं रहेगा और नहीं अच्छे से सो पाएगा और बार-बार उठ जाएगा और हम लोग समझ नहीं पाते हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि जो पेरेंट्स होते हैं, जो मम्मी पापा होते हैं, वो समझ नहीं पाते कि बच्चा रो क्यों रहा है, क्या दिक्कत है। तो फ्रेंड्स, हमें ये भी ध्यान देने की ज़रूरत है। नेक्स्ट क्या है कि हमारा बच्चा जो है कभी-कभी जैसे हम कुछ खा लें, जैसे कि बाहर का कोई फास्ट फूड खा लें या मटर खा लें, चना खा लें, क्योंकि कुछ मम्मा लोग होती हैं जैसे ब्रेस्ट फीडिंग करा रही हैं तो उनके साथ क्या प्रॉब्लम होती है कि वो कुछ भी खाती हैं तो उनको गैस बनता है। तो जिस चीज़ से आपको गैस बनता है वो आप जब भी आप ब्रेस्ट फीडिंग करा रही हैं उस समय आप अवॉइड करें ना, उस समय आप कुछ भी ऐसी चीज़ ना खाएं जिससे आपको गैस बनाए, क्योंकि अगर आपको गैस बनाएगा, बच्चा दूध पिएगा तो बच्चे को भी गैस बनाएगा। फ्रेंड्स, ये आप खुद ही अपने बॉडी के हिसाब से जानती होंगी कि हमें क्या खाने पे गैस बनाता, आप उसको बिल्कुल अवॉइड करें अपने ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम पे। तो आप उस समय बच्चे को अगर आपने गलती से भी कुछ खा लिया है और बच्चा आपका ब्रेस्ट फीडिंग कर रहा है तो आपको क्या करना है कि रात में सोते समय हल्का सा, बहुत हल्के से मात्रा में आपको चुटकी भर हींग दूध में मिला के बच्चे को पिलाना है। अगर आप हींग दूध में मिला के बच्चे को पिला देंगे तो बच्चा हमारा कंफर्ट तरीके से रात में सोएगा, पूरी नींद लेगा। क्या होता है कि कभी-कभी बच्चे को गैस बना रहता है जिससे बच्चे का पूरा पेट टाइट होता है और बच्चा उसको बहुत ज़्यादा अपनाहट फील होती है फ्रेंड्स, मतलब कि वो पेट टाइट रहेगा तो फिर वो समझ रहे हैं ना कि वो अच्छे से नहीं सो पाएगा और फिर कहीं ना कहीं वो रोएगा, चिड़चिड़ाएगा। फ्रेंड्स, ये भी आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट क्या है कि जब भी आप अपने बच्चे को रात में सुलाएं तो सुलाते समय आप अपने बच्चे को जो कपड़ा पहना रहे हैं वो कपड़ा बहुत ही हल्का हो, मतलब कि ऐसा नहीं कि ठंडी का सीज़न चल रहा है आप पूरा एकदम लाद दिए, आ, एक इनर पहना दिए, एक स्वेटर, एक हाफ स्वेटर, मतलब कि एक ऊपर से जैकेट, बहुत सारा पहना के पहनाइए बच्चे को। दिन में पहनाइए, शाम में पहनाइए, सुबह पहनाइए, लेकिन सुलाते समय आप बच्चे को कोई भी नाइट वियर ड्रेस पहनाइए, बहुत हल्का ड्रेस पहनाइए जिससे बच्चा हमारा कंफर्ट तरीके से हाथ फेंक के इधर उधर, पैर इधर उधर, जहाँ जैसे मन करे वैसे सोए, मतलब उसको किसी भी तरीके से दिक्कत ना हो। तो फ्रेंड्स, अपने बच्चे को आप सोते समय उसके कपड़े पे ज़रूर ध्यान दें कि, कि हमारा बच्चा कहीं ऐसा कोई टाइट कपड़ा तो नहीं पहना है जिससे वो हाथ पैर फेंकने में असमर्थ है और उसको दिक्कत हो रही है और इसलिए वो नहीं सो पा रहा है। तो फ्रेंड्स, आप ये भी ध्यान दें। तो जो अभी मैंने पांच टॉपिक बताया है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप अपने बच्चे को पूरी नींद लेकर के बहुत अच्छी तरीके से सुला सकते हैं और ख़ुद भी सो सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.